Bhiwani के जमालपुर में तेरह वर्षीय चचेरे भाई ऋषभ की हत्या कर उसे अपने ही खेत में दबाने के बाद हरिओम लापता भाई को ढूंढवाने के लिए पुलिस के साथ साथ घूमता रहा, लेकिन सीसीटीवी फुटेज में देखने के बाद पुलिस को उस पर शक हुआ और सख्ती से पूछताछ में हरिओम टूट गया। सीसीटीवी देखने के मृतक ऋषभ के पिता और दादा ने आरोपी युवक के पैर पकड़कर कहा, हमारे बेटे का पता बता दे, हम कोई केस नहीं करेंगे। इतना होने के बाद भी आरोपी ने भगवान और परिवार वालों की कसम उठाकर सभी को गुमराह करने की कोशिश की, लेकिन एसएचओ संजय कुमार को उसकी बातों पर यकीन नहीं हुआ। आरंभिक पूछताछ के बाद वह रात ढाई बजे तक सभी को ईंट भट्टों पर घुमाता रहा। ईंट भट्टों पर आई लेबर से बात करने पर भी जब बच्चे का कोई पता नहीं चला तो पुलिस ने सख्ती के साथ आरोपी से पूछताछ की तो उसने सच्चाई उगल दी। गुरुवार सुबह पुलिस जेपी ईंट भट्टे के पीछे सरसों के खेत में वहां पहुंची, जहां आरोपी ने खेत के बीच में फसल काटकर रखी थी और ताजा गड्ढा खोदा गया था।
अब कोटा और सीकर जाने की जरूरत नहीं। पिछले 30 साल के श्रेष्ठ अनुभव से लाखों डॉक्टर और इंजीनियर बनाने के बाद कोटा का प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान अब महेंद्रगढ़ में भी। कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए 29 फरवरी, ग्यारहवीं और प्री फाउंडेशन के विद्यार्थियों के लिए 28 मार्च से नया बैच प्रारंभ, केवल लिमिटेड सीट के साथ। अधिक जानकारी के लिए अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें।
सच्चाई पता लगने के बाद एसपी वरुण सिंगला के निर्देश पर ड्यूटी मजिस्ट्रेट नायब तहसीलदार रोहित कौशिक की नियुक्ति की गई। फॉरेंसिक टीम से डॉक्टर विनीत इंदौरा सहित अन्य पुलिसकर्मी पहुंचे। इसके बाद वहां से मिट्टी हटाई गई तो पता चला कि आरोपी ने आर एस शबी को करीब पांच फुट लंबे और डेढ़ फुट गहरा गड्ढा खोदकर दबा दिया था और उसके गले में फीता बंधा था। मृतक के परिजनों ने बताया, बच्चे के लापता होने के बाद जब उन्होंने पुलिस के साथ सीसीटीवी फुटेज देखी तो आरोपी हरिओम ने चद्दर ओढ़ रखी थी, जो उनके बेटे का इंतजार करने के लिए इधर से उधर चक्कर काट रहा था। इसके बाद वह उसे बलियाली के रास्ते पर ले गया। इसके बाद गांव में आकर उसने साढ़े पाँच से छह बजे के बीच दूध भी निकाला।